हेलो दोस्तों, welcome back free circuit lab में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों tg113 ये बहुत ही ज़्यादा वायरल Bluetooth speaker है, सबसे ज़्यादा बिका गया Bluetooth speaker है ये। और इसके अंदर जो नॉर्मल प्रॉब्लम जो आती है वो चार्जिंग के रिलेटेड, चार्जिंग से रिलेटेड ही ज़्यादातर प्रॉब्लम इसके अंदर देखने को मिलता है। तो आप घर में भी इसको फिक्स कर सकते हैं क्योंकि इसका जो motherboard है अभी अवेलेबल हो चुका है। तो इसका प्राइस वगैरह बताऊंगा और इसको इंस्टॉल करने की सबसे आसान तरीका बताऊंगा, जिसके चलते अपने घर में बैठ के ही इसको ठीक करा सकते हैं। कोई भी टेक्नीशियन के पास या मिस्त्री के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट हम मान लेते हैं कि आप नॉर्मल इंसान है, कोई भी टेक्नीशियन नहीं है, तो आपके लिए motherboard change करके repair करना ही सही होगा। और अगर आप टेक्नीशियन है तो आप motherboard change ना करें, उसके अंदर repair करने की कोशिश करें। उसके बाद अगर ना बने तब motherboard change करना, क्योंकि अगर motherboard ही चेंज कर देते हैं तो आप कैसा मिस्त्री है। तो दोस्तों इसको खोलने की तरीका जो है ये उसके ऊपर ग्लू दिया हुआ रहता है, इसको खोलना है। उसके बाद चार स्क्रू रहता है, दो इस तरफ और दो यहाँ पर रहता है। तो इन चार को खोलने के बाद आपका जो ये पार्ट बाहर निकल जाएगी। उसके बाद आप जो है यहाँ पर दो जैक देख पाएंगे। तो यहाँ पर एक जैक आपका रेड मार्क किया हुआ रहेगा, मतलब कि लाल जैक होगा, ये होगा बैटरी का जैक। और एक और जैक रहेगा या फिर यहाँ पर दो जैक रह सकती है, वो होगा स्पीकर का जैक, सफ़ेद रंग का होगा ये। ओके, तो देखिए यहाँ पर एक ही जैक में दो स्पीकर लगा हुआ है, इसलिए दो दो तार यहाँ से निकल रही है देखिए। लेकिन दोस्तों बैटरी के लिए एक तार है। और आपको बैटरी को पहचानने का और एक तरीका ये है कि बैटरी का जो कनेक्टर है ये लाल हो सकती है, या फिर यहाँ पर जो तारे रहेगा ये मोटा मोटा रहेगा, या फिर आप मल्टीमीटर से वोल्टेज चेक करके भी पता कर सकते हैं कि ये बैटरी है। और बैटरी को आप उल्टा मत लगाए, मतलब कि इस बैटरी की कनेक्टर को इसमें मत लगा दे तो ख़राब होने का चांस रहेगा। तो ये बैटरी हमेशा लाल कनेक्टर में लगेगा। ओके, तो आज मैं इसकी motherboard को चेंज करके आपको दिखाऊंगा। हालांकि इसमें जो प्रॉब्लम है वो इस चार्जिंग आईसी के रिलेटेड, ये चार्जिंग नहीं कर रहा है, फिर भी हम आपको motherboard change करके ही दिखा देते हैं। हालांकि मैंने इसके repairing के 2-3 वीडियोज़ बना चुका हूं, अगर आपको देखना है तो चैनल में जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये है tg113 kit. तो इसका जो प्राइस है, मेरे को जो प्राइस पड़ा वो है 75 रुपीज़। आपके इलाका के हिसाब से ये डिफर कर सकती है, मतलब कि अलग अलग दुकान में अलग अलग रेट में बिक सकती है ये। तो दोस्तों इसमें देखिए सिंगल आईसी लगा हुआ है और एक आईसी लगाने का जगह यहाँ पर दिया हुआ है, और इसमें भी सेम था, सिंगल आईसी था। तो ये सब जो है क्लोन Bluetooth speaker है। जो tg113 का जो ओरिजिनल वर्जन आया था फर्स्ट, उसमें ये बड़ी आईसी था या फिर दो अलग अलग आईसी था दो स्पीकर को चलाने के लिए, लेकिन इसमें एक ही आईसी के ऊपर दो स्पीकर का लोड पड़ रहा है। तो जैसा चल रहा है ऐसा ही चलने दीजिए, नो प्रॉब्लम। ये प्राइस काट करने के लिए यहाँ पर इस चीज़ को ना दिया गया है। और दोस्तों इस बोर्ड में तो माइक नहीं था, तो पता नहीं कैसे ये कॉल करता था। और जो नया बोर्ड है इसके लिए माइक का जगह दिया हुआ है, यहाँ पर आप कोई भी माइक लगा सकते हैं। बीच वाला होता है प्लस, साइड वाला होता है माइनस। तो यहाँ पर आप माइक लगा के कॉल वगैरह कर सकते हैं। तो इसको इंस्टॉल करने की सबसे आसान तरीका आपको बता दिया। रेड जैक में लगेगा बैटरी का कनेक्टर और वाइट जैक में लगेगा आपका स्पीकर का कनेक्टर। हो गया आपका repair. अब इसको जैसा था ऐसा आप फिटिंग कर देना, तब हो जाएगा। तो देखिए इसको मैंने टेस्ट करके दिखा देता हूँ।
तो ये देखिए ऑन ऑफ का जो स्विच है इसको दबा के रखेंगे तो ये देखिए ऑन हो चुका है।
Bluetooth mode.
अब आप इसके साथ कनेक्ट कर देंगे फ़ोन को और गाना चलाएंगे तो चलता रहेगा, नो प्रॉब्लम।
FM mode. Bluetooth mode.
तो देखिए मैं मेमोरी कार्ड से कुछ गाना वगैरह चला के दिखा देता हूँ आपको।
Play by TF card.
ज़्यादा नहीं चलाऊंगा, इसमें कॉपीराइट का समस्या आएगी। तो दोस्तों ये साइड में फिट नहीं हो रहा तो ये साइड का जो ये वाला हिस्सा है ये काटना होगा। ये देखिए ये टूट जाता है, अब ये फिट हो जाएगा यहाँ पर। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की repairing के जुड़ी या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोजेक्ट बनाने से जुड़ी कोई भी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों thank you for watching, see you in my next video with fresh and new idea.